Hello, good afternoon my dear children, welcome to you. Today in our class 10th, आज हम देखेंगे a great moment, a great moment for all those children, कैला सत्यार्थी. इनकी राइटर है, written by the कैला सत्यार्थी. आज ऐसा चंड जो बच्चों के लिए उनके जिवन में बहुत अधी महत्योपूर्ण था. तो ये कैला सत्यार्थी. कैला सत्यार्थी के वारे में हम थोड़ा सा जाने के कि कैला सत्यार्थी जो थे यहाँ नोबल पुरुसकार से सम्मानित थी. यहाँ भारत के दुसरे ऐसे जिनको नोबल पुरुसकार से सम्मानित किया गया मदर टैरिशा के बाद में. कैला सत्यार्थी इनका जैन्म मत्य प्रदेश के विदिशा जिले में हुआ था. इन्होंने नोबल पुरुसकार को किस फिल्ड में दिया गया था कि ऐसे बच्चे जो अपने शिक्षा से वंच अधिशन था या पूरे वर्ड में इसने काम्यावी पाया और इसलिए किला सत्यार्थी को नोबल पीस प्राइसे सन 2004 में सम्मानित किया गया था. तो यह आगे कोशचन एंसर्स देखे हा हां और एक्षी जहुर कि कैला सत्यार्थी जो थे कैला सत्यार्थी आगे कोश्यों देखें, Why did Adam Smith call Kayla Satyarthi? तो Adam Smith और Kayla Satyarthi के बीच में इसमें conversation बताएं गया है कि Adam Smith जो है, वहाँ Kayla Satyarthi को interview के लिए call करते हैं तो Why did Adam Smith जो है, वहाँ इनका interview लेने वाले हैं, साथ चातकार ले रहे हैं Adam Smith call Kayla Satyarthi तो Adam Smith जो है, वहाँ Kayla Satyarthi को क्यों call करते हैं? And answer, Adam Smith called K.S. मिन्स Kayla Satyarthi आप यहाँ पी full form टेकेंगे, K.S. to announce the award of the Nobel Prize to him इन्हें Nobel Prize के लिए call करते हैं, नोबल पुरुषकार से सम्मानित किया जाना है, इस लिए इन्हें Adam Smith call करते हैं Second question, Why was Kayla Satyarthi awarded the Nobel Prize for peace? साम्ति की छेत्रे में इनको नोबल पुरुषकार से सम्मानित क्यों किया गया था? K.S. मिन्स Kayla Satyarthi was awarded the Nobel Prize for peace Because he had devoted his life for upliftment of the millions of the children in the world So, देश भर, संसार भर में ऐसे बच्चे जो अपने एजुकेशन से वंचित हो गया थे ठीक है? Deprived, Deprived means क्या होता है? Deprived means वंचित हो जाना लाख को ऐसे बच्चे जो अपने एजुकेशन से वंचित हो गया थे who are deprived of their children, health and education and the fundamental right to freedom ऐसे बच्चे जिनको education का अधिकार होता है, health का अधिकार बच्चों की प्रादिक नेसेसिटी है कि उनको health and education ये बच्चों का first necessity है और इसी से बच्चे जो थे चिल्रन, they were deprived और इसी के इस फिल्ड में इन्होंने एक अभियान चलाया था, जिसले नोबल फिस प्राइस से सम्मानेत किया गया था Malala Yusuf Hujai जो है यहाँ पाकिस्तान से विलॉंग करते थे तो बहारत के इतिहाद में पहली बार ऐसा हुआ था कि जब दो वीरो थी देश, एक Malala Yusuf भाई जो विलॉंग फ्रॉम पाकिस्तान, उनको यह पाकिस्तान से विलॉंग करते थे और भारत के जो कहला सत्यारती है जो मद्यप्रेदेश की विजीसा एक छोटे से गाओं में इनका जन्मू हुआ था, इन्हें सम्मानी किया गया था धन्यवाद, आगे नेक्स्ट वीडियो में आपसे कोस्टन एंसर के साथ फिर मिलेगें, थैंक्यू